हेलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग हमारी आज की कहानी का नाम है संकोच अरे बहु तुमारी जोबान तो बहुत चटर पटर चलने लगी है थोड़ा भी बोलने की तमीज नहीं है क्या तमीज बेच खाई हो अपनी ननत के बारे में ऐसी बाते बोलते हुए तुमें थोड़ी भी सर्म नहीं आ रही कैसे सरमा जी आरती अपने पती से अपने हाथ के दर्द के बारे में बता रही थी और कह रही थी कि संजीव देखे पूरा दिन काम कहने से कैसे मेरे हाथ में काले काले से निसान पढ़ गई हैं निसान देखकर संजीव ने भी कहा हां आरती ऐसा कौन सा काम कर दिया तुमने यह तो सच में बहुत गहरा दाग पढ़ गया है पती की हमजदी पाते ही आरती अंदर अंदर खुस हो जाती है और खुसी में ही कहने लगती है आज मैंने पूरे घर की खुब अच्छे से रगड के सफाई करी है इसलिए हाथों पर कुछ ज़्यादा ही जोर पड़ गया जिसकी वज़ा से काले काले दाग से पड़ गए है बस यहीं बाते कमला जी के कानों में पड़ गई अब कमला जी तुरंत बहु बेठे के कमरे में आते हुए कहती है अरे तो कौन सी बड़ी बात हो गई घर के ही तो काम की हो घर के काम करती है तो इतना बताते नहीं है तुमा अपने पती संजीव की ओर देखा, संजीव ने उसे इसारे में हिसान तरहने के लिए कहा, अब संजीव मा के सामने क्या ही बोले, उन्हें पता था, कि अगर वा आरती कापच चलेंगे, तो मा को ही बुरा लग जाएगा, और मा के फिर हजार नकरे सुरू हो जाएंगे, वह अ इसने तने काम से अगर हाँद दिखाने लगे, और रोना लेकर बैठ जाएं, तो समल गए गरास्ती, बात आगे ना बढ़े, इसलिए आरती चुपचाप उठकर किचन में चली गई, उसकी आँखों से लगातार आंसों निकल रहे थे, क्योंकि उसने सच में, पूरे घर के एक-एक कोने की सफाई, बहुती तरीके से की थी, पूरा दिन लग गया था, और पूरा दिन काम कहने के बाद भी, कभी भी ससुराल में किसी के मुझे प्यार की बोली ना निकलती थी, अगर यहीं काम मायके में करती, तो मासे उसे कितना प्यार मिलता, साथ ही कितनी मिलती, लेकिन यह तो ससुराल है, और ससुराल में बहु की कभी तारिफ होती नहीं है, खैर आरती को तो अपनी सास की बाते बुरी लगी थी, लेकिन इस बात की तसली भी थी, कि कम से कम उसका पती तो उसके साथ है, वह तो उसकी और उसके काम की कदर करता है, आरती सुभा का सारा काम करके दो पार का खाना बना कर अपनी सास को खिलाने के बाद खुद खाकर जैसे ही लेटने गई कि अचानक ही डोर बिलबज उठी मन खीज उठा था आर्थी का अनमने मन से ही जैसे वा दरवाजा खोलती है कि सामने मुस्कुराती हुई ननत रानी खड़ी दिखाई दी सीतल को देख आरती कामन बैठ जाता है क्योंकि वह एक तो पहले से ही ठक गई थी दूसरे वसासुमा की एक से एक फरमाई से सुरू हो जाएंगी और वैसे भी कोई भी इंसान हो दो पहर को खाना खाने के बाद एक घंटा आराम करता ही करता है लेकिन बारती के लिए आराम हराम था वह ब ननत की फरमाईस पर उनके पसंद का खाना बनाएगी क्योंकि इस टाइम आने का मतलब है कि वह बिना खाना खाई ही आई है और यहाँ कोई आज की बात नहीं है हफ़ते में हर दूसरे तीसरे दिन नदरानी बिना बताया ही जाती है 15-20 मिनट की दूरी पर ही उनका घर है इसलिए जब भी जी में आता है चली आती है और पूरे दिन मा बेटी मेरी एक से कम्या निकालती रहती मेरी इतनी सिकायती इतनी बुराइयां होती कि साइद इतनी तो पूरे गाउं में किसी की नहुई हो या ऐसा कहलो पूरे सहर में ही किसी की नहुई हो ना मा जी की सिकायते खत्म होती ना बेटी की हिदायते खत्म होती दो घंटा तिन घंटा ननद रानी जब तक रहती, दोनों मा बेटी के बीच में बस चर्चा का विशाय मैं ही होती थी, आभी में दर्वाजे पर ही खड़ी थी, कि तभी सीतल ने कहा, भाबी अभाटों की भी, या दर्वाजे पर ही खड़ी रहोगी, कहते हुए वहारती को, एक साइड में करते हु किसी को भी मतलब नहीं है, क्या करू मा, मैं बस तुम्हारे ही चकर में भाग भाग कर आती रहती हूँ, नहीं तो टाइम ही कहा मिलता है, इतना आने का, घर में इतने काम रहती हैं, कि शांस लेने की भी फुरसत नहीं रहती है, पूरे दिन करते रहो, इसके बावजुद भ कोई कदर नहीं होती है ससुराल में, कहते हुए सीतल ने उदास सा चेहरा बना लिया था, कि तबी आरती सीतल के लिए पानी लेकर आती है, और उसकी बाते सुनकर कहती है, दीदी तो कौन सी बड़ी बात है, अपने घर का काम किसी को बताते थोड़ी ही है, आपका घर है, त तुम्हारी जवान, तुम किसे बाते कर रही हो, तुम्हें जरा भी अकल है, अपनी नगत के बारे में ऐसी बाते करते हुए, तुम्हें जरा भी सर्म नहीं आ रही, एक तु बेचारी काम करते करते परेसान रहती है, हालत खराब हो जाती है, दूसरे तुम, उसके जले पर न जो आपने मेरे लिए कहा था कल भूल गई क्या, कल कैसे आपने इनके सामने ही मुझे कहा था, कि या तुम्हारा घर है, काम तो करना ही पड़ेगा, इसमें गिनाने वाली कौन सी बात है, तो वहीं बाते तो, बस मैंने दीदी के लिए भी बोल दी, तो आप बुरा मान गई, अगर मेरी बात बुरी है, तो मतलब आपकी भी बात बुरी थी, अगर मैं गलत हूँ, तो मतलब आप भी गलत थी, आपको दीदी का तो दुख समझ में आ रहा है कि, वह कितना काम करती हैं, लेकिन मेरा, मेरा अपनी आँखों से देखते वे भी, आपको दिखाई नहीं दे अगर काईदे से भी देखा जाए तो दीदी के काम में और मेरे काम में जमिन आसमान कांतर है भावी कहना क्या चाहती हो या कैसी बक्वास कर रही हो तुम मेरे घर का काम तुम कहने जाती हो दीदी बुरा मत मानिएगा लेकिन कहितों सही रही हूं एक आपके पती हैं वह जी हैं मेरे पती हैं जो खाते भी हैं ले भी जाती हैं मैं हूं देवर जी उपर से हपते में दो दिन तो आप यहीं पर रहती हैं दो पार का खाना भी खाती हैं और रात का डिनर भी पैक करवा कर ले जाती हैं इसके बाद भी आपको काम पढ़ता है बरतन धोने वाली आपकी आती है जाडू पोछा करने वाली आपकी आती है खाना हपते में दो दिन यहां से जाता है फिर भी आपको बहुत काम पड़ता है और आपका काम सुनकर माजी को बड़ा दुख हो रहा है और जब मेरी बारी आती है तो माजी साप साप कहती है कि तुम्हारा घर है तो काम करना कि बहु ने मेरे ही बात का जवाब पलटके दिया है आरती भी तो वहीं सब कुछ कह रही है जो मैंने उसके लिए कल कहा था अब अपनी ही बात को गलत भी कैसे साबित कर सकती थी कमला जी इसलिए वा वो बस बहु की बाते सुन मन मसूस कर रहे गई शास की हालत देगा आरती मन ही मन मुस्कुराने लगी और खुद से ही कहने लगी और बोले मा जी अब मैं भी वहीं बोलूँगी जो आम मेरे लिए बोलेंगी या तो आपका बोलना छूट जाएगा या तो आम मेरे काम की कदर करना सीख जाएंगी लेकिन इसकी नौबत तो नहीं आई उस दिन के बाद कमरा जी कभी भी बहु के सामने ना तो कमिया निकालती थी ना ही कभी उसके काम को लेकर कुछ कहती थी क्योंकि उन्हें अच्छे से पता था कि अगर अम में बहु को कुछ भी कहूंगी तो जब भी बेटी आएगी उसके सामने अपना मुख खोल देगी जिसका मुए एक बार खुल गया है दोबारा खोलने में उसे कोई संकोच नहीं होगा बेटी की खातिर ही सही उस दिन के बाद से कमरा जी ने कुछ कहना ही छोड़ दिया आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी जरूर अच्छे लगी होगी कहानी अच्छे लगी हो तो चैनल को लाइक सेर्ट सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलते हैं दोस्तों अगली कहानी में तब तक के लिए धन्यवाद